आखिरकार पावर स्टार Pawan Singh के बारे में क्या बोले भोजपुरी के जाने माने विलेन संजय पांडे। जी हाँ, इस video में आप सभी को पूरी जानकारी देने वाला हूं कि आखिरकार क्या कुछ बोले हैं, सारी बातें बताऊंगा, सो video में अंत तक बने रहें। और आपने अभी तक हमारे YouTube channel power news Bhojpuri को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी हर एक प्रकार की खबरें आप सभी को प्राप्त होती रहे। आप सभी को बता दूं कि आजकल पावर स्टार Pawan Singh ji Banaras की धरती पर अपने नई फिल्म हर हर गंगे की शूटिंग में व्यस्त हैं और बीते रोज भोजपुरी के बहुत ही बड़े जाने माने विलेन संजय पांडे जी भी वहीं पे पहुंचे जहां पे पावर स्टार Pawan Singh ji के फिल्म हर हर गंगे का शूटिंग चल रहा था। और वहां पे पहुंचने के बाद संजय पांडे जी Pawan Singh ji से मुलाकात की और मुलाकात करने के बाद Pawan Singh ji के साथ तस्वीरें लिए और तस्वीरें को अपने सोशल मीडिया अकाउंट पे शेयर करते हुए गजब की बात लिखे हैं संजय पांडे जी, जो कि आप सभी को सुनकर और देखकर यार दिल एकदम गदगद हो जाएगा। तो आप सभी उस पोस्ट को देख सकते हैं जो कि संजय पांडे जी अपने फेसबुक पे एक पोस्ट किए हैं Pawan Singh ji के साथ तस्वीरें को डालते हुए और वे लिखे हैं, जो कि आप सभी स्क्रीन पे भी उस पोस्ट को देख सकते हैं। मैं आप सभी को एक बार पढ़ के सुना दे रहा हूं। तो देखिए आप सभी, ज़रूरी नहीं है कि हर रोज़ मिले हर रोज़ बात हो, पर जब भी मिले वो यादगार मुलाकात हो। आज लगभग तीन साल बाद पवन जी से बनारस में मुलाकात हुई। लगा नहीं कि तीन साल बाद मिले, वही गर्मजोशी, वही प्यार, वही संस्कार और वही सम्मान जो हमेशा अपने प्रति पाता हूँ उनसे। बल्कि मैंने मजाक में कहा भी कि दो साल में एक फिल्म साथ करने का रिकॉर्ड टूट गया, इस बार हमने तीन साल से कोई फिल्म नहीं की साथ में। तो जवाब में मुस्कुरा के बोले, आपके पास फ्री डेट ही नहीं होती है। और भी बहुत से मुद्दों पर सार्थक बात हुई। कुल मिलाकर एक यादगार और मधुर मुलाकात थी एक सुपरस्टार सिंगर एक्टर से। तो आप सभी समझ सकते हैं कि भोजपुरी के जाने माने बहुत बड़े विलेन जो कि संजय पांडे जी पावर स्टार Pawan Singh ji के बारे में कितनी अच्छी अच्छी बातों को लिखे हैं, जो सुनकर सभी को अच्छा लगेगा। भाई आप सभी को भी बहुत अच्छा लगा होगा कि भोजपुरी में एकता है, जो कि आप सभी देख भी सकते हैं इस पोस्ट के माध्यम से, जो कि संजय पांडे जी Pawan Singh ji के लिए बहुत ही सराहनीय बात लिखे हैं, जो कि एक संस्कारी, एक अच्छा सा, जो जैसा मैं इज्जत चाहता हूँ, संस्कार चाहता हूँ, वैसा मुझे मिलता है हमेशा पवन जी के पास। तो आप सभी समझ सकते हैं कि यार Pawan Singh की तो बात अलग है। तो मैं भी ईश्वर से यही प्रार्थना करता हूँ कि भोजपुरी की एकता ऐसे ही बनी रहे और बिलखती रहे, आगे बढ़ती रहे, सब लोग एक साथ मिल के रहे, आगे काम करे, गर्दा मचाते रहे, तांडव मचाते रहे। तो यही कुछ खबरें थी, सोचा कि आप सभी को बता दूं। खबर अच्छी लगी तो video को लाइक कीजिए, video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। Thank you.